तो जो भूल गए उन्हें भूल जाने दो, जो भूल गए उन्हें भूल जाने दो, अरे सब याद करेंगे, बस वक्त आने दो। और वक्त की खासियत यह है कि वो बदलता है, बदलने वाला चाहिए, दुनिया झुकती है, झुकाने वाला चाहिए। नमस्कार, मैं kshitz kanik, आपका अपना के के सर। आज की वीडियो में जैसा कि आपने देखा कि सिक्स मंथ्स टाइम टेबल, लेकिन उसके पहले मैं कुछ बातें दिल से करूंगा जैसे हमेशा करता हूं, और इनमें से कुछ बातें आपको पिंच कर सकती हैं, आपको बुरी लग सकती हैं, आपको अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकाल सकती हैं। और अगर ऐसा हुआ तो मैं समझूंगा कि ये वीडियो बनाने का मेरा पर्पस सॉल्व हुआ, ये वीडियो बनाना मेरा सफल हुआ। तो चलिए करते हैं डिस्कशन शुरू। जैसा कि मैंने कहा, मैं आपको एक टाइम टेबल, एक planner day by day for the next five and half months दूंगा। लेकिन उसके पहले मैं ये जानना चाहता हूं कि आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो वाकई में किसी भी हद तक जा सकते हैं अपने टारगेट के लिए। When I से किसी भी हद तक, I mean किसी भी हद तक, क्योंकि ऐसे रियल लाइफ इंसिडेंसेस हमारे आसपास कई सारे हैं जिसमें बच्चों ने अपनी जीवन में सिर्फ एक काम किया आखिरी छह महीनों में, और वो थी उनकी प्रिपरेशन। उनकी पूरी लाइफ उसके इर्द गिर्द घूमती थी। लोग पूछते हैं कि सर कितने आवर्स पढ़ना चाहिए, मैं कहता हूं अरे कितने आवर्स पढ़ना चाहिए ये तो आपका सवाल होना ही नहीं चाहिए। आपका सवाल होना चाहिए कि हम पढ़ाई के अलावा कितने आवर्स किन चीजों में वेस्ट कर रहे हैं, उनको कैसे कट शॉर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा करना क्या है, सिर्फ पढ़ाई ही करनी है ना, इसके अलावा और काम क्या है। आप लोग ये सोचो कि आप डिस्ट्रैक्ट कब होते हो, जब आप दो काम एक साथ कर रहे होते हो। आपकी लाइफ में पढ़ाई भी है, आपकी लाइफ में फोन भी है, आपकी लाइफ में फ्रेंड्स भी हैं, एक सोशल सर्कल भी है, रिश्तेदार भी हैं, ब्ला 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 दस चीजें हैं, तब आपके डिस्ट्रैक्शंस होते हैं। You can not manage your time. But imagine कि एक पागल साइंटिस्ट है, उसकी लाइफ में सिर्फ अपनी रिसर्च है, या तो एक जुनूनी क्रिकेटर है एमएसडी की तरह जिसकी लाइफ में सिर्फ अपना क्रिकेट है, तो क्या उसको कोई डिस्ट्रैक्ट कर सकता है? उसकी लाइफ में कोई सेकंड थॉट ही नहीं है। तो you have to become this kind of person for the next five and half month. इसी को हम कहते हैं monk mode. क्या है monk mode? MONK मतलब साधु। Sadhu is known for the focus. जाते ना पूछो साधु की, पूछ लीजो ज्ञान। तो साधु के पास जो ज्ञान होता है वो अर्जित करता है, कहीं से चुराता नहीं है, कहीं से वो, वो कमाना पड़ता है, और वो अपनी तपस्या से, कड़ी तपस्या से कमाता है उस ज्ञान को, अर्जित करता है उस ज्ञान को। तो आपको भी उसी साधु की तरह अपने अगले साढ़े पांच महीने बिताने हैं। आपकी लाइफ केओस से फोकस की तरफ शिफ्ट होगी। तो मैं कुछ पॉइंट डेली बेसिस पे जो हम करते हैं उन पे चर्चा करना चाहूंगा। वीडियो गेम और अश्लील वाले वीडियोस कुछ बच्चे देखते हैं, इसलिए मुझे लिखना पड़ा यहाँ पे। नोटिफिकेशंस, अपडेट्स, रील्स, इंस्टाग्राम वगैरह जितने भी N number of social media platforms होते हैं, क्या आप इन सभी चीजों पे कट शॉर्ट लगाने के लिए तैयार हैं? बिल्कुल a big no for all of this.
किसी अपडेट की इतनी औकात नहीं है कि आपका समय बर्बाद करे, किसी नोटिफिकेशन की इतनी औकात नहीं है कि आपका समय बर्बाद करे। ऐसा कैसे हो सकता है कि आप बैठ के पढ़ रहे हो और अचानक से कोई नोटिफिकेशन आता है और आप जाके उसमें अपने 15-20 मिनट, आधा घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा बिगाड़ देते हैं, आपको पता भी नहीं चलता। ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई फालतू की रील आपके दिन के आधे घंटे, एक घंटे बिगाड़ देगी और आपको पता नहीं चलेगा। इन चीजों को हमें कट शॉर्ट करना है। क्या आप लोग ये करने के लिए तैयार हैं? इसके अलावा डे बाय डे लाइफ में आपको कुछ पॉजिटिव चेंजेस करने हैं, जैसे कि वर्कआउट, प्लेंटी वाटर, काफी सारा पानी डेली पीजिए। इसके बेनिफिट्स मैं सेपरेटली बता सकता हूं, लेकिन करिए। Healthy diet, study with a timer and become selfish. A good student is always, always, always selfish. Notice करना, जो बचपन से तीसरी, चौथी, पांचवी क्लास से जो क्लास के टॉपर्स होते थे, कितने सेल्फिश बच्चे होते थे। आप बोलो कि भाई यहां चल रहा है, नहीं नहीं जाऊंगा, नोट्स देगा, नहीं नहीं दूंगा, काम है मुझे। अरे ये क्या कहते हैं, चल वहां पे होके आते हैं, नहीं नहीं जाना, तू चले जा। होते हैं ना ऐसे बच्चे, तभी वो टॉप कर पाते हैं। और कुछ बच्चे भोले होते हैं, किसी ने बोला चल चलेगा, हाँ चलो भाई चल देते हैं। अरे मेरे मौसा के चाचा की फूफा की बेटी की शादी है, चलेगा, हाँ चलो होके आ जाते हैं, खाना खा के आ जाएंगे। ये फालतूगिरी आपको बंद करनी है अपने जीवन से। साढ़े पांच महीने सिर्फ आप हैं, आप रिस्पॉन्सिबल हैं अपनी लाइफ के लिए, अपने पेरेंट्स के लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने खुद के फ्यूचर के लिए। सो द नेक्स्ट जितना भी ये समय बचा है, आपको सिर्फ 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 और सिर्फ खुद पे फोकस करके जीना है। सिर्फ पढ़ना नहीं कह रहा हूं मैं, फोकस करके जीना है खुद पे। बाकी सारी चीजें वेट कर सकती हैं, बाकी सारी चीजें सेकेंडरी हैं। Every every single thing is secondary, just you are primary, you are the most important thing. ये मान के जीना है। तो यदि आप मानते हैं कि हाँ आप ऐसा कर सकते हैं, तो मैं मानूंगा कि आप MONK MODE में आ रहे हैं। सो आई वांट यू कि आप कमेंट सेक्शन में जाके लिखें MONK MODE ऑन और आज की डेट डालें, और आप इसको उस दिन जाके एडिट करें जिस दिन आप MONK MODE को क्लोज करें। मान लीजिए कि इनमें से कुछ चीजें आपने अगर ब्रेक कर दी, मतलब आप वापस से वही आज से सात दिन के बाद आप वापस अपडेट्स देखने लगे, रील्स देखने लगे, आप जो है कुछ भी उल्टा सीधा खा रहे हैं, कभी भी सो रहे हैं, कभी भी उठ रहे हैं, whatever you doing, if you doing that, so you are not in the monk mode. आपको जाना है और एडिट करके लिख देना है कि MONK MODE की डेट कि मैं सिर्फ बीस दिन फॉलो कर पाया, या सिर्फ पच्चीस दिन फॉलो कर पाया, या सिर्फ डेढ़ महीना फॉलो कर पाया। मेरे लिए सक्सेसफुल इंसान वो नहीं होगा जो NEET में ऑल इंडिया रैंक वन लाएगा। मेरे लिए सक्सेसफुल इंसान वो होगा जो एक सही तरीके से तैयारी करेगा। तो मैं देखना चाहता हूं कि कितने लोगों में इतना जिगरा है कि आज से लेके चार मई दो हज़ार पच्चीस तक इस लाइफस्टाइल को फॉलो कर सकते हैं वो लोग। बहुत बड़ी बात कह रहा हूं मैं। मैं आपको आपके फाइनल रिजल्ट से जज नहीं करूंगा, मैं आपको आपकी लाइफस्टाइल से जज करूंगा कि आप किस तरीके का जीवन जी रहे हैं, आपने जो लक्ष्य सोचा, आपने जो टारगेट सोचा, उसके लिए आप किस हद तक गए। यदि आप पागलपन की किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार हैं तो मैं आपको बधाई देता हूं, आप अपनी रैंक आज ही लिख चुके हैं।
आपने नाम सुना होगा अरुणिमा सिन्हा का, और आप बचेंद्री पाल को जानते होंगे। ये वो लोग हैं, वो लेडीज हैं जो कि माउंट एवरेस्ट पे चढ़ी थी। Let me tell you a very short story, you all must be knowing कि अरुणिमा सिन्हा जो कि एक प्लेयर थी, वो ट्रैवल कर रही थी ट्रेन में और वहीं पे उनकी कुछ गुंडों से बहस हुई, झगड़ा हुआ, जिसके बाद उनको ट्रेन से नीचे फेंक दिया और उनकी ट्रेन, उनके ऊपर से कुछ ट्रेन्स गुजरी, कंटिन्यूअसली गुजरी, और उनकी हालत इतनी खतरनाक थी कि डॉक्टर्स तक डर गए थे उनको देख के, लेकिन उन्होंने रिकवर किया। डेढ़ साल दो साल का समय लगा। एंड व्हाट she said कि मैं जिस दिन अपने पैरों पे खड़ी हो गई मैं माउंट एवरेस्ट जाऊंगी, और वो गई वहां पे। तो जब वो कर सकती हैं तो हम तो भैया बहुत बेहतरीन कंडीशन में हैं। We are in far better condition, far better state. आपकी लाइफ की जो नेगेटिविटीज हैं उनको कट शॉर्ट करो, वरना वो आपके प्रोग्रेस को दबा देंगी। आइए अब बात करते हैं हम लोग हमारे टाइम टेबल पे, ठीक है। टास्क लिखे हुए मैंने। आपकी लाइफ में तीन चार इंपॉर्टेंट टास्क हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट टास्क है एट द मोमेंट आपकी क्लासेस। और जैसा कि मैं मानता हूं कि आपकी पीसीबी की तीनों क्लासेस होती हैं दिन की, तो मैंने अराउंड छह घंटे का समय लिख दिया है। अब ये क्लासेस हो सकता है कि कुछ बच्चे पेड बैचेस में पढ़ रहे हैं एक्स वाई जेड अकेडमी से, एक्स वाई जेड कोचिंग से, तो वहां पे उनकी डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे की क्लासेस भी होती हैं। और जो लोग मुझसे वाई टी पे पढ़ रहे हैं वो वन शॉट के फॉर्म में उन्होंने पूरी ग्यारहवीं का सिलेबस कंप्लीट किया। अब ये आपके ऊपर है कि आपको कहाँ किस तरीके से पढ़ना है, वो आप देखिए, यू आर मैच्योर इनफ। तो इतना समय आपका जा रहा है क्लासेस में। इसके बाद आती है एप्लीकेशन पार्ट, यानी आपका प्रैक्टिस पार्ट। प्रैक्टिस पार्ट में आपको दिन के तीन घंटे देने चाहिए, और इसको मैंने लिख दिया है टू प्लस वन, यानी दो घंटे न्यूमेरिकल सॉल्विंग और एक घंटे आप डेली दीजिए बायो के क्वेश्चंस लगाने पे, बायो क्वेश्चन प्रैक्टिस पे, जो आपको देना ही है, ठीक है। दो घंटे जब आप न्यूमेरिकल सॉल्विंग कर रहे हैं तो आप ऑल्टरनेट रख सकते हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री, फिजिक्स केमिस्ट्री, और बायो का आपका एक घंटा फिक्स होना चाहिए, क्योंकि वी ऑल नो कि भैया फिफ्टी परसेंट वेटेज है बायो का, और बायो से आपका ये डिसाइड होता है कि आप कंपटीशन में हो या नहीं, फिजिक्स से डिसाइड होता है कि आप किस कॉलेज में जाओगे। ये बात मैं आपको आपके रिजल्ट के बाद समझाऊंगा, लेकिन आज ये याद रख लेना, बायो से ये डिसाइड होगा कि आप कंपटीशन में हो या नहीं, और फिजिक्स से ये डिसाइड होगा कि आप किस कॉलेज में जाओगे, आप किस एम्स में जाओगे, आप किस गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में जाओगे, ठीक है। या सो आफ्टर दैट बैकलॉग्स के लिए आपका एक सेपरेट टाइम होना चाहिए, and that has to be six hours a week. मैंने एक हफ्ते में छह घंटे का समय दे दिया बैकलॉग के लिए, छह घंटे का समय सफिशिएंट है। अब इसको आप सेंसिबली यूज कीजिए। What you can do is कि आप दो दो घंटे के स्लॉट्स बना सकते हैं। आपने बोल दिया कि मैं हफ्ते में तीन दिन दो दो घंटे पढ़ूंगा बैकलॉग का, या एक दिन छह घंटे पढ़ूंगा। सेंसिबल ज्यादा क्या है कि आप तीन दिन दो दो घंटे पढ़ें, या तो आप रोज एक एक घंटे पढ़ें। Whatever you find comfortable you do that. So depending upon the topic, one hour per day, two hours alternate, three hours twice a week, six hours a day, कुछ भी पॉसिबल हो सकता है, दैट्स अप टू यू। ये एक रफ एस्टिमेट है जो आपको फॉलो करना है। ये सिंपल सी चीज मैंने कही जो कि आपको फॉलो करनी है, ठीक है। आइए चर्चा बढ़ाते हैं आगे।
अब एक बात समझना, you become what you think. Sir ये तो बड़ी फिलोसफिकल बात कह रहे हो आप कि मतलब मैं सोचूं कि मैं जो है सबसे बड़ा ज्ञानी हूँ तो क्या मैं बन जाऊँगा? बन जाएगा। मैं सोचूं कि मैं सबसे बड़ा एथलीट हूँ तो क्या मैं बन जाऊँगा? सर मैं तो मोटा हो रहा हूँ, मेरा तो काफी ज्यादा वेट बढ़ चुका है, और मैं सिर्फ ये सोच लूँ कि मैं सबसे बढ़िया वाला एथलीट हूँ तो क्या मैं बन जाऊँगा? बन जाएगा, समय लगेगा लेकिन बन जाएगा। सोचेगा ही नहीं तो कभी नहीं हो पाएगा, क्योंकि what you think that create certain hormones in your body. जब मैं सोचता हूँ ना कि यार मुझे आज जाके 100 केजी का वेट लिफ्ट करना है, खुद के एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, आज मैंने 120 केजी की डेड लिफ्ट लगाई थी, dead lift, okay, you all might be knowing कि वो जो एक्सरसाइज होती है बैक की, मैं नहीं लगा पाता था, मैं एकदम दुबला पतला सा लड़का हुआ करता था। मैंने सोचा कि हाँ मुझे करना है, एक छोटा सा टारगेट था मेरी लाइफ में कि मुझे एक डिसेंट फिजिक में आना है। मैं बॉक्सिंग खेलता था, मैं अंडर 50 केजी खेलता था। मैंने ये डिसाइड किया कि मुझे एक पर्टिकुलर कैटेगरी में खेलना है और मुझे एक अच्छी फिट बॉडी चाहिए, एंड I did that. समय लगा लेकिन हुआ, क्योंकि जो आप सोचते हो वो आपके एक्शंस बनते हैं, जो आपके एक्शंस बनते हैं वो आपकी हैबिट्स बनती है, और आपके हैबिट्स आपका कैरेक्टर बन जाता है, और आपका कैरेक्टर यानी आप। तो what you think is what you become. You think you are strong, you think you are powerful, you think you are dominating and you are going to become it. You think कि तुम neet 2025 को नेल करने वाले हो, डोमिनेट करने वाले हो, और तुम करोगे। तुम सोच के बैठ जाओ कि यार पता नहीं क्या होगा, तो वाकई में पता नहीं क्या होगा। तुम ये सोच के बैठ जाओ कि यार सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, तो ये नहीं वाले शब्द जो होते हैं ना, दिमाग कैप्चर कर लेता है तुरंत। इसलिए थॉट्स पे फिल्टर रखो, बढ़िया वाले थॉट्स लाओ, बढ़िया वाला काम करो, सब बढ़िया होगा। हँसते खेलते सिलेक्ट होगे, बढ़िया जीवन जियोगे, बहुत पैसा कमाओगे, परिवार तुम्हारा सुखी रहेगा, सारे लोग तुमसे खुश रहेंगे। पहले खुद के अंदर परिवर्तन करो, ठीक है। चलिए आइए चर्चा बढ़ाते हैं आगे। बिकॉज द चेंज, जो मैंने कहा ना परिवर्तन, चेंज की सबसे बड़ी खास बात यह है कि वो बड़ी मुश्किल से आता है। अगर मेरी आदत पड़ चुकी है 8 बजे उठने की, तो 7:30 बजे उठना मेरे लिए बहुत बड़ा चेंज है। मेरी आदत पड़ चुकी है 6 बजे उठने की, 5:30 बजे उठना बहुत बड़ा चेंज है। Any change comes with very big resistance, चाहे वो चेंज अच्छा हो या बुरा हो। लेकिन बुरे चेंजेस की बात पता है क्या है? वर्ल्ड का नेचर है, नेचर, यूनिवर्स का नेचर है कि डाउनफॉल में हमको कोई एफर्ट नहीं करना पड़ता। किसी भी चीज को छोड़ोगे नीचे गिरेगा, उसको ऊपर ले जाने में मेहनत करनी पड़ती है। तो यदि आप खुद का स्टैंडर्ड बढ़ाना चाहते हैं, चेंजेस पॉजिटिव करना चाहते हैं, तो वो रेजिस्टेंस के साथ आएँगे, मेहनत लगेगी, लेकिन करना जरूरी है। अब देखिए एक और बात मैं करना चाहूँगा, फिर से आपको थोड़ी सी फिलोसफिकल लगेगी, लेकिन यह भी एक कटु सत्य है कि हमारा आधा समय जाता है पास्ट में, आधा समय जाता है फ्यूचर की चिंता में। यार पिछले टेस्ट में इतने रैंक आई, इतने मार्क्स आए, अगले टेस्ट में आएँगे कि नहीं आएँगे, और आज का जो चैप्टर चल रहा है उस पर हम फोकस कर ही नहीं पा रहे हैं, तो बाय डिफॉल्ट रिजल्ट तो बिगड़ेगा। मतलब एक पांव पास्ट पे, एक पांव फ्यूचर पे, इसलिए हम आज पे समझ जाओ। तो आपको फोकस करना है आपके प्रेजेंट पे, और यही है monk mode. ये जो सारी चीजें बताई ना, इनका सार, इनका समरी, यही है MONK MODE और यही आपको आपके जीवन में डालने की कोशिश करना है। कोशिश करोगे तभी तो होगा, बिना कोशिश किए तो नहीं होगा। ठीक है, चलिए तीन डूज बता रहा हूं सिंपल से और तीन डोंट्स बता रहा हूं, इन पे काम करना शुरू कर दो, बाकी सारी चीजें नॉर्मली सेटल होती जाएंगी। वेकअप अर्ली, जल्दी उठने का प्रयास करो। 9 बजे उठते हो तो 7 बजे उठने की कोशिश करो, 8 बजे उठते हो तो साढ़े छह सात बजे के आसपास उठने की कोशिश करो। ईट कॉन्शियसली, क्या खा रहे हो क्या नहीं खा रहे हो, चबा चबा के ध्यान से खाओ, क्योंकि आपका खाना आपकी एनर्जी, आपके माइंड, आपके फोकस, हर चीज को रिफ्लेक्ट करता है, हर चीज में रिफ्लेक्ट होता है कि what you are eating and how you are eating. तो ध्यान रखो क्या खा रहे हो, कितना खा रहे हो, कब खा रहे हो। स्लीप वेल, भाई साहब कोई 16-17 घंटे पढ़ने की जरूरत नहीं है। मैंने किसी ऑल इंडिया रैंक 1 को नहीं देखा जो 16-17 घंटे पढ़ता था। सारे ऑल इंडिया रैंक 1, सारे ऑल इंडिया रैंक अंडर 100, सारे बढ़िया वाले बच्चे, सारे सक्सेसफुल लोग एक हेल्दी लाइफ जीते हैं। ठीक है, आपको क्या लगता है कि जो, अ, लेट्स से कि आज वर्ल्ड की, चलो वर्ल्ड की बात करते हैं, वर्ल्ड की टॉप यूनिवर्सिटी का टॉप स्टूडेंट क्या वो 20 घंटे 24 घंटे पढ़ता है? नहीं यार। और क्या अगर कोई 24 घंटे पढ़ रहा है तो वो सिलेक्ट हो जाएगा या ए I R one ले आएगा? नहीं ला पाएगा, मुझे नहीं लगता कि ला पाएगा। और ऐसी ए I R one की जरूरत भी नहीं है। ये फालतूगिरी दिमाग से निकालो, हेल्दी लाइफ जियो। 10 घंटा रियलिस्टिक है, 12 घंटा रियलिस्टिक है, दिन का आधा समय रियलिस्टिक है, बाकी समय में आप लोग अपनी फिटनेस, अपनी हेल्थ, अपनी मेंटल स्टेट, सारी चीजों पे ध्यान दो। I am a very different kind of person. मेरे, मेरे लिए सक्सेस की डेफिनेशन भी बिल्कुल अलग है। I don't give a damn कि ऑल इंडिया रैंक 1 कौन आ रहा है। मुझे मतलब है आपसे कि आप अगर 1 लाख रैंक ला रहे थे तो मेरी कुछ चीजों से अगर आपकी रैंक 1000 के अंदर आ गई, दैट्स द बिगेस्ट सक्सेस। अगर आपका टारगेट ए I R under 100 है तो आपको ये चीजें आज से और अभी से फॉलो करना शुरू करनी है। ठीक है, सिंपल से 3 डूज और 3 डोंट्स बता देता हूं। डोंट ओवरडू। एक दिन आपने मेरा वीडियो देखा, एक दिन आपको एंथू आया कि हाँ चलो आज करता हूं, 15 घंटा पढ़ लिया, अगले 2 दिन कुछ नहीं कर पाए, बिल्कुल एकदम डल फील हो रहा है। This is not what you have to do. Repel negativity, negative लोगों से, नेगेटिव चीजों से, नेगेटिव थॉट्स से, नेगेटिव इमोशंस से दूर हो जाओ। नेवर डाउट योरसेल्फ। कोई भी आप पे डाउट कर ले, आड़ में जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप खुद पे डाउट नहीं करोगे। ठीक है, डन। तो I want the comment section with sir yes sir and the monk mode date. तो यदि ये बातें आपने फॉलो कर ली तो मेरी बधाइयां ले लो कि आप लोग बहुत जल्दी कमेंट एडिट करके अपनी रैंक्स कमेंट सेक्शन में लिखोगे। तो see you all, I want to see you all success, I want to see you all doing something great in your life. All the very best, goodbye.